आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमें दे रखा है कि एक unit vector हमें निकालना है जो perpendicular होगा एक प्लेन के, ठीक है, और वो प्लेन किस किस पॉइंट से पास कर रहा है वो हमें दे रखा है उसका position vector. तो फर्स्ट पॉइंट का position vector है two i minus j plus five k, second point का position vector है four i plus two j plus two k, और थर्ड का हमारा है two i plus four j plus four k, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसको डायग्राम से समझो, तो डायग्राम हमारा कुछ इस टाइप में मान लो, ठीक है, ये हमारा प्लेन रहा कुछ, ओके, ये हमारा प्लेन है मान लो। अब इसमें क्या हो रहा है कि तीन पॉइंट है हमारे, ठीक है, मान लो कि एक पॉइंट ए रहा हमारा ये, एक पॉइंट बी है हमारा, एक पॉइंट हमारा यहाँ पे सी है, ठीक है। अब देखो ये तीन पॉइंट है हमारे, अब इन तीनों का position vector, ठीक है, फर्स्ट वाले को मैं ए पॉइंट का position vector बोलता हूँ। तो ए का अगर मैं कोऑर्डिनेट लिखूं तो कोऑर्डिनेट के फॉर्म में क्या होगा, इसका एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट लिखो तो ए का कोऑर्डिनेट आ जाएगा two comma minus one comma five, ठीक है, ये दे रखा है। बी पॉइंट का कोऑर्डिनेट मान लेता हूँ मैं फोर टू टू, जो कि सेकेंड वाला हमारा वेक्टर है position vector, और ये सी हमारा मान लो जो थर्ड वाला हमारा position vector है उसका कोऑर्डिनेट है, यानी कि टू फोर फोर, ठीक है। अब अपन क्या करते हैं, इसको यहाँ पे दोनों को मैच करवाते हैं, ठीक है, यानी कि ए को अपन बी से मैच करवाएंगे, ठीक है, एक यहाँ पे वेक्टर बना रहा हूँ, ए को बी से मैच कर, ठीक है, तो मैंने ए को बी से मैच करवाया, ए को सी से मैच करवाया, तो दो वेक्टर हमने यहाँ पे मिला लिया, ठीक है। यानी कि अगर ए बी वेक्टर मैं लिखना चाहूँ, ए बी वेक्टर, तो क्या हो जाएगा, position vector of B minus position vector of A, ये हमारा आ जाएगा। तो position vector of B अपन लिखे तो वो हमें दे रखा है, वो क्या है हमारा, तो फोर आई, ठीक है, प्लस फोर आई कैप लिख दो, plus two j cap plus two k cap minus क्या हो जाएगा यहाँ पे position vector of ए, जो कि हमारा क्या है, तो two i cap minus j cap plus five times k cap, ये हमारा, ठीक है। तो दोनों को माइनस करो तो क्या मिल जाएगा हमें, देखो four minus two that is two, तो two i cap, two minus of minus यानी कि plus j that is plus three j cap, two k cap minus five k cap that is minus three k cap, ये हमारा क्या आ गया ए बी वेक्टर, ओके। अब देखो ए सी वेक्टर निकालो, ए सी वेक्टर, तो ए सी वेक्टर का मतलब क्या, position vector of C minus position vector of A, ठीक है। तो यहाँ से position vector of सी हमें मालूम है टू फोर फोर, यानी कि position vector of सी मैं लिखूँ तो क्या आ जाएगा, two i cap plus four j cap plus four times k cap, ठीक है, minus position vector of A देखो हमें मालूम है वो क्या है हमारा, तो टू माइनस वन फाइव, यानी कि two i cap minus j cap plus five times k cap, ठीक है। दोनों को माइनस करो तो टू माइनस टू कैंसिल हो गया, फोर माइनस ऑफ माइनस यानी कि प्लस जे यानी कि फाइव जे कैप हो जाएगा, और ये फोर के कैप और minus five k cap that is minus k cap, ये हमारा आ गया ए सी वेक्टर ठीक है? तो ए सी वेक्टर और ए बी वेक्टर मालूम है। अब हमें चाहिए एक वेक्टर जो इस प्लेन के perpendicular होगा। तो इस प्लेन के perpendicular एक वेक्टर हमें चाहिए। तो अपन करते क्या है कि इस प्लेन के मान लो ये perpendicular वेक्टर ये रहा, ठीक है? इस प्लेन के एक perpendicular वेक्टर मान लो मैंने ये मान लिया। तो वो हमारा वेक्टर ए बी और वेक्टर ए सी को क्रॉस करूँगा तो दोनों के perpendicular जो वेक्टर होगा वही वेक्टर हमारा वेक्टर ये आ जाएगा, रिक्वायर्ड वेक्टर मान लो एन है, ठीक है? तो एन वेक्टर ऐसे निकाल सकते हैं अपन, कैसे? तो अगर मैं बोलूँ इस प्लेन के perpendicular वेक्टर एन है तो वो ए बी वेक्टर के भी perpendicular होगा एंड ए सी वेक्टर के भी perpendicular होगा, ठीक है? तो दोनों के perpendicular अगर मेरे को कोई वेक्टर निकालना है, यानी कि वेक्टर एन उसको बोलूँ तो वो कैसे निकलेगा? तो ए बी को क्रॉस करना पड़ेगा ए सी के साथ, ठीक है? तो यहाँ से अपन ए बी को एक ए सी के साथ क्रॉस कर देते तो वेक्टर एन मिल जाएगा। तो इसको क्रॉस करो तो आई जे के डिटर्मिनेंट से अपन निकाल रहे हैं। तो ए बी वेक्टर हमारा क्या है? देखो ए बी वेक्टर का कोफिशिएंट आई जे के का टू थ्री माइनस थ्री, यहाँ पे लिखो टू थ्री माइनस थ्री, ठीक है? ए सी का अपन देखें तो आई का कोफिशिएंट ज़ीरो है, जे का फाइव, के का माइनस वन, तो ज़ीरो फाइव माइनस वन, ठीक है? तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? आई वेक्टर आई वेक्टर के अबाउट इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करो तो three into minus three that is minus three, इसको इससे मल्टीप्लाई करो तो माइनस फिफ्टीन यानी कि प्लस फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ पे। जे कैप के अबाउट एक्सपेंड किया तो two into minus two that is minus two, zero into minus three that is zero. K cap के अबाउट एक्सपेंड करो तो क्या हो जाएगा? Two into five that is ten और three into zero that is zero, ठीक है? तो ये हमें मिल गया एन वेक्टर। तो एन वेक्टर हमें क्या मिल रहा है यहाँ से? तो देखो minus three plus fifteen that is twelve, तो ट्वेल्व आई कैप और यहाँ पे क्या हो जाएगा? Minus minus plus two J cap और यहाँ पे प्लस टेन के कैप, ठीक है? हमें क्या चाहिए था? तो हमें तो वेक्टर एन जो कि perpendicular है प्लेन के वो तो मिल गया, लेकिन हमें चाहिए था उसका unit vector, ठीक है? तो unit vector निकालने के लिए अपन जानते हैं किसी भी वेक्टर का unit vector कैसे निकालते हैं। तो इस वेक्टर का मेरे को अगर unit vector निकालना है तो अपन क्या करेंगे, इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा unit vector, ठीक है? तो वेक्टर एन हमें मालूम है, वेक्टर एन का मैग्नीट्यूड हमें चाहिए होगा, तो वेक्टर एन का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे? तो देखो ये वेक्टर एन का हमारा मैग्नीट्यूड निकालना है। तो किसी भी वेक्टर का मान लो हमें हमारे पास पी वेक्टर है जो कि है X I vector plus Y J vector plus Z times K vector. अगर मेरे को इसका मैग्नीट्यूड चाहिए तो कैसे निकालते हैं? तो पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता है? तो अंडर रूट, ठीक है, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से सिमिलरली क्या कर देंगे, अंडर रूट ट्वेल्व का square that is one forty four plus two का square that is four plus ten का स्क्वायर that is hundred, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा, तो यहाँ से तो ये क्या बन जाएगा हमारा टू अंडर रूट सिक्सटी, इसको मैं लिख सकता हूँ, ठीक है, वेक्टर एन के मैग्नीट्यूड को। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, देखो इससे अपन ये जो वेक्टर एन है तो वेक्टर एन से अगर अपन टू कॉमन लेके लिखे तो क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे टू कॉमन लेके लिखो तो unit vector एन हमें क्या मिल जाएगा, तो टू कॉमन लिया मैंने तो अंदर क्या बचेगा six I cap plus J cap, six I cap plus J cap, ठीक है, और प्लस फाइव के कैप।
ये मिलेगा। और नीचे इसके magnitude that is two under root sixty two से मैंने डिवाइड कर दिया। तो ये टू से तो ये टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यूनिट वेक्टर एन हमें क्या मिल गया, तो unit vector n is equal to मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे six i cap plus j cap plus five times k cap upon under root sixty two. तो यही हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का final answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।